नमस्ते साथियों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का pradhan mantri awas yojana ग्रामीण वर्ष दो हज़ार चौबीस पच्चीस से संबंधित आज के इस खास वीडियो में। तो साथियों, जैसा कि आप सभी को जानकारी मिल चुकी होगी कि pradhan mantri awas yojana ग्रामीण वर्ष दो हज़ार चौबीस और आने वाले वर्षों के लिए भारत सरकार द्वारा ग्रामीण विकास मंत्रालय को दो करोड़ नए आवासों का निर्माण का दोस्तों जो लक्ष्य है वो दिया गया है और जिसके तहत वर्ष दो हज़ार चौबीस पच्चीस के अंतर्गत भी लाभार्थियों का आवास बनाने को लेकर साथियों जो टारगेट था यानी कि जो लक्ष्य था साथियों उसे मंजूरी दे दी गई है। और उसी के आधार पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा काफ़ी जगह पर साथियों सभा को संबोधित करते हुए लाभार्थियों के खाते में ऑनलाइन रिमोट का बटन दबाकर आ, सीधे डी बी टी के माध्यम से जो पैसे हैं पहली किस्त के रूप में वो ट्रांसफ़र की जा रही है। तो साथियों काफ़ी जगह पर ये सभा किए गए हैं और जहां से लाभार्थियों के खाते में डी बी टी के माध्यम से ये जो पैसे हैं वो ट्रांसफ़र की जा रही है। साथियों pradhan mantri awas yojana ग्रामीण के अंतर्गत वर्ष दो हज़ार चौबीस पच्चीस के तहत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा जिन लाभार्थियों को ये पैसे ट्रांसफ़र की जा रही है ऐसे लाभार्थियों की संख्या काफ़ी ज़्यादा है और ऐसे लाभार्थियों के खाते में पैसे ट्रांसफ़र करने के बाद कुछ समय के बाद ये जो पैसे हैं वो लाभार्थियों के खाते में क्रेडिट होती है, जिसमें उनके pm awas yojana ग्रामीण के आवास पोर्टल पर जो उनका प्रोफाइल है वहां पर ये सारी चीज़ें अपडेट की जाती है। तो लाभार्थी किस तरीके से चेक कर पाएंगे कि उनके प्रोफाइल के अंदर जो एफ टी ओ है, ऑर्डर शीट है, वो जनरेट की गई है या फिर नहीं। अगर जनरेट की गई है तो कब तक उनके खाते में पैसे आ जाएंगे और अगर पैसे ट्रांसफ़र हो चुके हैं तो उनके कौन से बैंक खाते में ये पैसे रिसीव हुए हैं वो भी चेक कर पाएंगे। तो चलिए साथियों, बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इस प्रकार के कोई भी वीडियो हम कभी भी अपलोड करें तो सबसे पहले जानकारी आपको मिल सके। साथियों लाभार्थियों को पूरी डिटेल्स चेक करने के लिए सबसे पहले pm awas yojana ग्रामीण की जो ऑफिशियल पोर्टल है उसके अंदर आना होगा। इस पोर्टल का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां पर क्लिक करके इस पोर्टल के अंदर आ जाएंगे। यहां पर आने के बाद साथियों लाभार्थियों को डिटेल्स चेक करने के लिए सिंपली ये जो स्टेक होल्डर का ऑप्शन देखने को मिल रहा है इस पर क्लिक करना है। जैसे ही लाभार्थी इस पर क्लिक करेंगे तो लाभार्थियों के सामने I A Y P M A Y G beneficiary की डिटेल्स ओपन होगी। सिंपली साथियों लाभार्थी को इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही लाभार्थी इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो साथियों कुछ देख सकते हैं हमारे सामने एक नया पेज जो है कुछ समय बाद ओपन हो जाएगा, जिसके अंदर हमें साथियों जो है रजिस्ट्रेशन नंबर डालने के लिए कहा जाता है। तो साथियों रजिस्ट्रेशन नंबर आपको जो है अपने मोबाइल पर मैसेज या फिर जो लिस्ट पब्लिश की गई है उस लिस्ट के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। उस रजिस्ट्रेशन नंबर को साथियों यहाँ पर सिंपली जो है टाइप कर देना है या फिर अगर आप कॉपी किए होंगे तो उन्हें उसे जो है पेस्ट कर देना है लॉन्ग प्रेस करके। और ये जो सबमिट बटन आपको जो है ग्रीन कलर का दिख रहा होगा इस पर सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही साथियों आप इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ समय के बाद फिर से आपके सामने एक नया पेज जो है ओपन हो जाएगा, जो आपका बेनिफिशियरी डिटेल्स प्रोफाइल है, जिसके अंदर लाभार्थी के रजिस्ट्रेशन के दौरान जो भी डिटेल्स फिलअप की गई है उसकी एक एक डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगी, जिसमें सबसे पहले लाभार्थी कौन से राज्य से संबंधित है, कौन सा डिस्ट्रिक्ट से संबंधित है, कौन से ब्लॉक से, पंचायत से और गांव से संबंधित है, वो देखने को मिल जाएगा। बेनिफिशरी का नाम आप यहाँ पर अपनों को आपको जो है देखने को मिल जाएगा। उसके बाद रजिस्ट्रेशन नंबर, उसके बाद जो पर्सनल डिटेल्स है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। उसके बाद साथियों सबसे जो ज़रूरी दो चीज़ें हैं पर्सनल डिटेल्स के अंदर वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, जो है रजिस्ट्रेशन फाइनेंशियल ईयर। लाभार्थी का जो है रजिस्ट्रेशन फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार चौबीस पच्चीस है। कुछ लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन फाइनेंशियल ईयर पुराना भी हो सकता है क्योंकि उन्हें भी इस योजना के तहत अब लाभ दिया जा रहा है। और उसके बाद सबसे ज़्यादा जरूरी है पैसे रिसीव करने के लिए लाभार्थियों का हाउस स्टेटस सेंशन होना, ये चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। सिंपली आप इसे देखेंगे तो आप कंफर्म हो जाएंगे कि आपके खाते में अब जो पैसे हैं वो आने वाली है। उसके बाद यहाँ पर आपको बैंक की डिटेल्स देख लेनी है कि कौन से बैंक के खाते में आपके जो है पैसे मिलेंगे। तो ये देख सकते हैं ये लाभार्थी छत्तीसगढ़ से संबंधित है, छत्तीसगढ़ ग्रामीण बैंक के जो खाते हैं उसमें इनका जो है पैसा रिसीव होने वाला है। इनका जो आधार है वो वेरीफाई हो चुका है और इनका जो हाउस है वो सेंशन हुआ है, देख सकते हैं एक लाख बीस हज़ार रुपये के लिए। और उसके बाद मैं आप लोग को दिखाना चाहूँगा एडमिनिस्ट्रेटिव सेंशन डेट जो है वो है दस नौ दो हज़ार चौबीस, यानी कि दस सितंबर दो हज़ार चौबीस को हाउस इनका सेंशन हुआ है। स्क्रॉल डाउन करेंगे तो हमें जो है यहाँ पर पेमेंट की डिटेल्स देखने को मिल जाती है। इन लाभ ये जो लाभार्थी हैं इसके प्रोफाइल के अंदर आप देख सकते हैं चालीस हज़ार रुपये जो है पेमेंट करने के लिए ऑर्डर सीट और एफ टी ओ जनरेट किए गए हैं। ऑर्डर सीट बारह नौ दो हज़ार चौबीस को देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से जनरेट की गई है। आप भी जब अपना प्रोफाइल को ओपन करेंगे तो वहाँ पर आपको डेट आपका जो है देखने को मिल जाएगा। उसके बाद साथियों जैसे नीचे आएंगे तो यहाँ पर हमें जो है एफ टी ओ की डिटेल्स देखने को मिलती है फंड ट्रांसफर ऑर्डर की, जिसमें आपको यहाँ पर जो डेट है वो देखने को मिलेगा। एफ टी ओ का डेट मैं आप लोगों को यहाँ पर अच्छा से सिलेक्ट करके दिखा देता हूँ। एफ टी ओ का डेट सत्रह नौ दो हज़ार चौबीस है। सत्रह नौ दो हज़ार चौबीस को ये जो है एफ टी ओ प्रोसेस किया गया है। लाभार्थी का बैंक अकाउंट का अंतिम चार डिजिट आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे और उसके बाद बैंक डी बी टी मोड में ये पेमेंट हो रहे हैं, देख रहे हैं अकाउंट बेस्ड जो पेमेंट होगी वो यहाँ पर आपको देखने को मिल रही होगी, यानी कि लाभार्थी जो भी अकाउंट देंगे उसी में पेमेंट होंगे। आधार बेस्ड नहीं है, आधार से अगर पेमेंट होता है तो जो भी उनका एन पी सी आई मैपिंग होता है उसमें पैसे जाते हैं, लेकिन यहाँ पर लाभार्थी जो अपना बैंक खाता देंगे उसी खाते में पैसे रिसीव होने वाली है। अब साथियों यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करने से लाभार्थी की फोटो भी जियो टैगिंग किया हुआ हमें देखने को मिलता है, जिसमें इंस्पेक्शन डेट भी आप यहाँ पर देख सकते हैं दस नौ दो हज़ार चौबीस की है। कुछ इस प्रकार से जो है इंस्पेक्शन किए गए हैं, जो नए फोटो इस पर ऐड किए गए हैं। तो साथियों यहाँ पर मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि ये जो डिटेल्स है वो अपडेट हुए हैं, इससे लाभार्थी आ, किस तरीके से कन्फर्म हो कि उनके खाते में कब तक पैसे आएंगे और उसके प्रोफाइल में जो है डिटेल्स अपडेट किए गए हैं कितने रुपए के लिए। तो यहाँ पर साथियों आपको अमाउंट देखने को मिल जाएगा ऑर्डर सीट के अंदर भी और एफ टी ओ के अंदर भी। और इनका जो दोस्तों देख सकते हैं ऑर्डर सीट के बाद एफ टी ओ सत्रह तारीख को जनरेट हुआ है। तो दोस्तों लगभग लगभग तीन दिन के अंदर लाभार्थियों के खाते में जो पैसे हैं वो ट्रांसफ़र की जाती है और उसके बाद लाभार्थी एफ टी ओ को भी ट्रैक करके पता लगा सकते हैं कि उनका जो पेमेंट का स्टेटस है वो क्या है। तो सिंपली ये जो एफ टी ओ आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा, सिंपली इसे आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है साथियों, ऊपर स्क्रॉल अप करके ऊपर आना है, आवास सॉफ्ट के ऑप्शन पर आपको सिंपली क्लिक करना है। एफ टी ओ ट्रैकिंग के ऑप्शन पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको F T O number paste करने का ऑप्शन मिलेगा। सिंपली इसे आप लॉन्ग प्रेस करके पेस्ट कर दीजिएगा। नीचे कुछ साथियों यहाँ पर कैप्चा दिए गए हैं, इसे सेम टू सेम आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। तो चलिए हम इसे टाइप करते हैं, आपको भी दोस्तों इसे सेम टू सेम टाइप कर देना है। तो चलिए मैं इसे टाइप करके आगे की जो प्रोसेस है वो आप लोगों को दिखा देता हूँ। साथियों कैप्चा को टाइप करने के बाद सिंपली हमें जो है यहाँ पर सबमिट बटन पर क्लिक करना होता है। सबमिट बटन पर क्लिक करने के कुछ ही समय बाद हमारे सामने एक नेक्स्ट पेज जो है ओपन हो जाती है, जिसपे कुछ इस प्रकार से दोस्तों एफ टी ओ की जो डिटेल्स है वो देखने को मिल जाती है, जिसमें आप देख सकते हैं ये एफ टी ओ जो है सेंड किया गया था पी एफ एम एस को पेमेंट के लिए सत्रह नौ दो हज़ार चौबीस को। उसी दिन ये जो है एफ टी ओ बनाया गया था। F T O P F M S को रिसीव भी हो गया था सत्रह नौ दो हज़ार चौबीस को, और यानी कि सत्रह सितंबर दो हज़ार चौबीस। एफ टी ओ बैंक को जो है सेंड किया गया था पेमेंट के लिए सत्रह नौ दो हज़ार चौबीस सेम डेट को। एक्नॉलेजमेंट बैंक की तरफ से जो है भेजा गया था सत्रह नौ दो हज़ार चौबीस को ही। और डेबिट स्टेटस सक्सेस यानी कि जो पैसे हैं पी एफ एम एस के थ्रू वो कट गए हैं, यानी कि डेबिट हो चुका है, उसका जो कंफर्मेशन है वो सत्रह नौ को ही मिल चुका है। यानी कि ये जो लाभार्थी है इनके खाते में एक ही दिन के अंदर जो पैसे हैं वो क्रेडिट हो चुके हैं। तो साथियों ये जो प्रक्रिया है इसे अपना कर आप भी जो है अपनी pradhan mantri awas yojana ग्रामीण की जो पहली किस्त की राशि जो आपके खाते में ट्रांसफ़र की गई है उसे ट्रैक कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं कि आपके खाते में आए हैं या फिर नहीं। अगर नहीं आए हैं तो क्या रीज़न है, यहाँ पर कभी कभार एफ टी ओ दोस्तों फेल भी हो जाता है, तो वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो साथियों अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें। इस प्रकार के भारत सरकार के pradhan mantri awas yojana ग्रामीण एवं अन्य सरकारी योजनाओं से संबंधित जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।